जलालुद्दीन जलालुद्दीन, शक्कर खा रहे हो?
जी अब्बू। नहीं अब्बू।
झूठ फरमा रहे हो?
नहीं अब्बू।
जुबान पेश करो।
तौबा अब्बू।
Akanksha, everything sounds good in Urdu, नहीं?
हाँ बिल्कुल।
और ये जो हमारी जॉनी जॉनी वाली पोएम है, ये robin kurian यानी कि romolika ने पेश की है हमें, जो आज हमारे साथ मौजूद है इंडिया से।
और कंटेंट क्रिएटर हैं। उर्दू बहुत शानदार ज़बान है, ज़बान। मेरी उर्दू बहुत अच्छी नहीं है, हिंदी बोलती हूँ मैं ज़्यादा, और हिंदी में सब कुछ ना शुद्ध शाकाहारी लगता है। लेकिन अगर बात हो रही हो पंजाबी में और पंजाबी में जुगत चल रही हो, तो उसके लिए हमारे साथ आज हैं tamkenat mansoor, जो पाकिस्तान से कंटेंट क्रिएटर हैं और हमारे साथ आज वो ज्वाइन कर रही हैं। मेरा नाम है आकांक्षा सक्सेना।
और मैं हूं Rabia Bugti and welcome you both on our show Aao Baat Karein.
Thank you, thank you. और इतना अच्छा Introduction लिखने के लिए, रिसर्च करने के लिए thank you.
Thank you so much.
I feel honoured.
<laughs> Tamkenat, आपसे बात शुरू करते हैं। जब से हमने ये प्रोग्राम प्लान किया है, मैं और आकांक्षा एक ही चीज पर बहस कर रहे हैं कि तमकनत बोलना कैसे है। आपका ये यूनिक नाम रखा किसने और इसका मतलब क्या है?
मेरे <clears throat> असल में जो अब्बू हैं, अब अब्बू मुझे कहते हुए भी अजीब लग रहा है क्योंकि मैंने romolika की जितनी भी वीडियोस देखी हैं, अब्बू जिस कॉन्टेक्स्ट में इस्तेमाल होता है, अब्बू मेरा गला दबा दे, मुझे वो याद आ रहा है। तो मेरे जो अब्बू हैं उनको मेरे ख्याल से बहुत शौक था कि उनके बच्चे हों नन्हे मुन्ने, और उन्होंने बहुत पहले से अपने ही शायद बचपन से जो कोई उर्दू की किताबें पढ़ी उसमें उनको जो नाम पसंद आया वो उन्होंने रखे हुए थे। तो पहले उन्होंने एक दो लोगों को मशवरा दिया जब उनके दोस्तों की बेटियां हुई कि इनका नाम तमकिनत रख ले, तो उन्होंने कहा नहीं भाई बहुत बड़ी मेहरबानी, असी नहीं रखना है इनका नाम। तो फिर फाइनली मैं हो गई, तो उन्होंने कहा कि बस अब इसी का ही ये नाम होगा। तो इस तरह से मेरा नाम तमकिनत पड़ा।
लेकिन मतलब क्या है तमकिनत का?
इसका मतलब है शान और शौकत।
और टर्किश नाम है क्या ये? उर्दू आप कह रही हो, उर्दू है?
नहीं, उर्दू ही है, I don't know, क्योंकि उर्दू जो है बेसिकली वो इतनी सारी लैंग्वेजेस से मिलके बनी है, उसमें संस्कृत भी है, उसमें टर्किश भी है, उसमें अरेबिक भी है, तो ओरिजिन I don't know कि कहाँ से है, तो लेकिन बेसिकली उर्दू में ही मैंने इस्तेमाल होते हुए सुना है ज्यादातर।
अच्छा। हाँ
चलो जबरदस्त।
हाँ
मैं कहना चाहूंगा, मैंने इस नाम का जिक्र पहले भी सुना है। मैं बहुत पाकिस्तानी ड्रामे देखता हूँ, तो एक था नीलम मुनीर खान का दिल मोम का दिया, उसमें जो
हाँ।
वाह,
उनकी बहन बनती है उनका नाम भी तमकिनत ही होता है।
यार रॉबिन।
हाँ, तब मुझे बहुत गुस्सा आया था ये किसी और का नाम क्यों है, क्योंकि मुझे ये था कि मेरा यूनिकनेस छीन ली गई है मुझसे।
<laughs>
अच्छा, मेरे को तो यूनिक ही लग रहा है ये नाम, क्योंकि मैंने पहली बार सुना था और मैं बहुत ही क्यूरियस थी। लेकिन रॉबिन, आप robin kurian हैं, आप साउथ इंडियन हैं और क्रिश्चियन हैं और उर्दू बोलते हैं, ये मतलब वेन डायग्राम बनाएंगे तो बहुत ही पता नहीं है ही नहीं है कहीं पर। कैसे हुआ ये सब और क्यों उर्दू में कर?
कहानी है। तो मेरे माँ बाप इंडिया में केरला से हैं, मलयालम बोलते हैं, पर काम के सिलसिले में उन्हें यहाँ आना पड़ा, तो इसलिए मुझे भी यहाँ पे मजबूरन सीखनी पड़ी हिंदी, क्योंकि यहाँ के लोग उसी में बात करते हैं। एंड फिर मेरी रुचि, क्योंकि दिल्ली एक ऐसा शहर है जहाँ पे आपको पंजाबी भी मिल जाएंगे, हरियाणवी भी मिल जाएंगे, भोजपुरी, मतलब एक प्रांत का, एक धर्म का, एक भाषा का नहीं है ये शहर। इस शहर में सब लोग साथ में ये ऐसे है।
मेल्टिंग पॉट है। हाँ हाँ,
तो मेरी भी दिलचस्पी हर जगह गई। मेरे पंजाबी दोस्त हैं तो मैं पंजाबी भी समझ लेता हूँ, बोल लेता हूँ। यहाँ तो मशहूर ही है पंजाबी गाने और उर्दू की, उसमें भी मेरी बहुत दिलचस्पी थी।
हाँ।
एंड मैं पाकिस्तानी ड्रामे बहुत देखता हूँ, मुझे बहुत पसंद है। तो इस तरीके से उसे सीख कर उनको अपने आप में अपनाना, फिर लोगों के साथ बात करना उस तरीके से, जैसे आप लोग भी अभी आप तमकीनत बोल रही थी, मैं सुन रहा था, क्योंकि एक शायरी जैसी ही लगती है उर्दू, इसलिए मैंने बहुत सारी भाषाओं को अपनाते अपनाते उर्दू में भी मुझे दिलचस्पी आ गई।
<laughs> सही बात।
एंड फिर मैंने उसका वीडियो डाला एंड लोगों का जो रिस्पॉन्स आया उससे मुझे पता चला कि भाषा की कोई सीमा नहीं है और ये एक स्पेशल भाषा है जिससे सब प्यार करते हैं।
बिल्कुल।
एक उर्दू की बात कही जाए या कोई गाना बनाया जाए, हम सब गुनगुनाएंगे, चाहे आपस में लोगों में बैर हो, नफरत हो, मगर इस भाषा के लिए कभी नफरत नहीं आती, इसके लिए सिर्फ प्यार ही आता है।
सही बात है।
तो इसलिए ये कहानी बनी।
सही। और भाषा की बात हो रही है तो तमकिनत, आप जो हैं पंजाबी में सारी बात करती हैं। मैं जानना चाहती हूँ इंडिया में भी जैसे रॉबिन कह रहे हैं है पंजाबियत है, पंजाबी भाषा बोली जाती है, लेकिन किसी तरह से आपको लगता है कि कंटेंट क्रिएटर के लिए क्या वो एक नीश हो जाता है या ऐसा नहीं है कुछ?
कुछ हो भी जाता है क्योंकि अक्सर हमारे यहाँ स्पेशली, मुझे नहीं पता कि इंडिया में इसकी क्या सिचुएशन है, लेकिन पाकिस्तान में जो ये सूरत हाल है कि यूजुअली पंजाब में भी लोग पंजाबी नहीं बोलते, बहुत सारे लोग, मतलब अच्छा नहीं समझा जाता। इस पे बहुत बार मैंने भी बात की है और बहुत से लोगों ने भी बात की है कि जब दो पश्तून आपस में मिलते हैं तो वो हमेशा पश्तो में बात करते हैं, घरों में अपने वो पश्तो में बात करते हैं, उनके बच्चे पश्तो बोलते हैं। जब दो सिंधी आपस में मिलते हैं तो वो सिंधी में बात करेंगे, बलोची मिलेंगे वो बलोची में करेंगे।
ये है ना।
जैसे I don't know India में क्या है, इंडिया में शायद होता हो कि अगर दो लोग जैसे हैं वो मतलब तमिल बोलते हैं तो जब वो मिलेंगे तो शायद वो उसी लैंग्वेज में बात करेंगे
<laughs>
जी।
बिल्कुल।
आपस में, हिंदी में नहीं करेंगे। लेकिन यहाँ पर कुछ इस तरह से है कि एक काफी इनसिक्योरिटी है पंजाबी को लेकर। तो ना ही जैसे हम भी थे, हम मेरे पेरेंट्स दोनों पंजाबी हैं, लेकिन हमारे घर में कभी किसी ने हमारे साथ पंजाबी नहीं बोली, बल्कि हमें मना करते थे कि नहीं पंजाबी में बात करनी, स्कूल्स में मना है कि नहीं बात करनी। तो पंजाबी को लेके एक बहुत इनसिक्योरिटी है पंजाबियों में कि उनको लगता है कि हम पता नहीं हम कुछ पेंडू लगेंगे, अगर पंजाबी बोलेंगे तो लोगों को लगेगा कि हम बहुत ही कोई जो है ना वो गए गुजरे लोग हैं या बहुत ही कोई मतलब जैसे प्रोग्रेसिव नहीं है। तो पंजाबी को लेके एक बड़ा स्टिग्मा सा है स्पेशली पंजाबियों में।
हम्म।
तो उसमें मुझे ये था कि क्योंकि बचपन में भी नहीं बोलने देता था कोई आपस में घरों में यहाँ वहाँ, तो यूजुअली जो हाउस हेल्प होती थी या हमारी नानियां दादियां थी उनसे हम सुनते थे और उनके साथ बोलते थे। तो वो एक था कि भाई अब नहीं पंजाबी में ही बोलना है ऐसे तो फिर ऐसे ही सही।
हम्म।
और कुछ एक ये एलिमेंट भी है कि क्योंकि यूजुअली जो मैं जिस तरह का कंटेंट बनाती थी वो शुरू में मेरे मतलब वो इस तरह का था कि जो ऑब्जर्व किया उसी पे बनाया, जैसे कोई नानी का कैरेक्टर है कोई दादी का, क्योंकि नानी दादी के कैरेक्टर यूजुअली पंजाबी में ही बात करते हैं। तो वो जब पंजाबी में बात की तो वो लोगों को एक तो रिलेट भी किया लोगों ने कि हाँ हमारी नानी और दादी भी ऐसी है।
हाँ।
और फिर दूसरा एक ये भी, I don't know fortunately और अनफॉर्चुनेटली, लोग पंजाबी को ना हमेशा ह्यूमर के साथ जोड़ते हैं कि अगर कोई पंजाबी में बात कर रहा है तो वो मजाहिया ही बात होगी। तो फॉर सम रीजन लोगों को अगर मैं कोई आम जुमला भी बोलूँ ना, जैसे अगर अभी मैं पंजाबी में बात करना शुरू कर दूं,
तो लोग हंसते हैं। हाँ हाँ, दिल्ली में भी होता है, अस्सी तुस्सी करने लग जाएंगे ना, हम भी मजाक ही उड़ाते हैं ज्यादा। हाँ,
हाँ कि ये
मेरे को लगता है कि जो इन्फॉर्मेशन आपने अभी दी ना, मैं बहुत शॉक्ड हूँ, क्योंकि यहाँ पे तो पंजाबी गाने हिंदी गानों से ज्यादा चलते हैं। जितने भी हमारे क्लब्स हैं, पार्टी करने जाते हैं, सबसे पहले लोग पंजाबी गाने सुनते हैं।
हाँ।
और अब तो एपी ढिल्लों, हाँ, तो
हाँ गाने यहाँ भी चलते हैं, गाने यहाँ भी बहुत पॉपुलर हैं, लेकिन ये है कि जैसे आम तौर पे अगर आप किसी के साथ पंजाबी में बात करोगे तो उसको आती भी होगी तो वो थोड़ा यूं होगा कि अब मैं बात करूं या ना करूं, लोग नहीं बोलते। मतलब गाने तो जाहिर बात है कैची हैं तो गाने चलते हैं, गाने यहाँ भी चलते हैं, पंजाबी के सबसे ज्यादा पॉपुलर गाने पंजाबी के ही हैं, लेकिन जो कॉन्वर्सेशन है उसमें नहीं, पंजाब मतलब पंजाब वाले नहीं बोलना नहीं चाहते, क्योंकि एक एसोसिएट कर लिया उन्होंने अपने साथ कि ये शायद कोई हमें नीचा, हम नीचे हो जाएंगे शायद अगर बोलेंगे तो।
हम्म।
ये एक एलिमेंट है। I don't know कि इंडिया वाले पंजाब में है या नहीं है, लेकिन जितने लोग वहां से सुनते हैं उनका भी फीडबैक कुछ ऐसा ही आता है कि हाँ लोगों ने बोलनी छोड़ दी है और लोग एसोसिएट नहीं करना चाहते पंजाबी
ये मैंने सुना है पाकिस्तान में, पहले सुना था, और आप बिल्कुल उसको सही कह रही हैं। मैंने सुना कराची और लाहौर वालों के बीच में ये पंजाबियत की बड़ी वो रहती है आपस में थोड़ी सी टसल, सुना है मैंने, मुझे पता नहीं। <laughs>
के बीच में। एक वैसे भी वो एक वो जैसे नहीं होता, I don't know शायद इंडिया में भी दिल्ली और मुंबई वालों का कोई हो कि नहीं हमारा ज्यादा बेहतर है और हमारा ज्यादा बेहतर है, यहाँ पे है कि नहीं, I don't know.
बिल्कुल।
मेरे ख्याल से क्योंकि इंडिविजुअलिटी की इतनी कमी है हम सब लोगों में कि हम अपने शहरों के साथ ही अपने आप को एसोसिएट कर लेते हैं कि बस ये मेरी पहचान है, ये मेरा शहर ही मेरी पहचान है या मेरी एक प्लान एक स्पेसिफिक चीज पहचान है, तो उसको लेके बहुत टची हो जाते हैं शायद। तो वो आपका सवाल बीच में ही रह गया कि एक नीश बन जाता है या नहीं। I think yes, होता है, क्योंकि बहुत सारे लोग लिखते हैं हमें समझ नहीं आती, आप उर्दू में भी बनाएं, आप उर्दू में कंटेंट बनाएं। तो मैं कहती हूँ भाई अगर कोई कोरियन जबान में बना रहा होगा तो आप क्या उसे जाके कहेंगे नहीं उर्दू में बनाओ, हमें समझ नहीं आती? भाई वो पंजाबी है, वो पंजाबी में बनाएगा, आपको समझ में नहीं आती तो आप उर्दू कंटेंट देखो ना। तो वो एक रहता है एक।
जी, romolika के पेज पे आ जाइए।
कंटेंट की बात।
<laughs> कंटेंट की बात हम कर रहे हैं आकांक्षा, और ऐसा कैसे हो सकता है कि उर्दू पंजाबी सब बात हो रही है हमारी लैंग्वेजेस पे, हमारे साथ नो फिल्टर्स की तमकनत हो और romolika मौजूद हो और हम कोई कंटेंट ना बनवाएं। तो ऐसा करते हैं कि इनको एक सिचुएशन दे देते हैं जिसमें ये हमें तमकनत हमारी बनेंगी एक मासूम सी गांव की बहू जो कि पंजाबी में अपनी उर्दू बोलने वाली सख्त सास को एक्सप्लेन करेंगी कि उनसे सब्जी क्यों जल गई है, और जो हमारी सास है वो प्योर उर्दू में उनसे पूछेंगी कि उनका ध्यान कहाँ था।
पंजाबन, पंजाबन।
शुरू करते हैं तमकनत से।
ये क्या हश्र किया है तुमने सब्जी का?
ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਮੁੰਡਾ ਮੈਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਉਹਦਾ ਕੀ ਹਸ਼ਰ ਹੈ? ਮੈਂ ਕਦੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਵੀ ਥੱਲੇ ਲੱਗੇ ਆ?
जबान लड़ाने में सबसे आगे हो तुम और काम धाम में कुछ भी नहीं। अब ये न्यू नजरें चुरा के क्या फायदा?
ਚਲੋ ਅੰਮੀ ਮਾਫ ਕਰ ਦਿਓ, ਚਲੋ ਅੰਮੀ ਮਾਫ ਕਰ ਦਿਓ, ਸਬਜ਼ੀ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਤੇ ਨੂੰਹ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ।
बीबी मेरा तो पीछा छोड़ दिए और अपने ससुराल की तरफ रवाना हो जाएं, क्योंकि हम आपको और नहीं रख सकते।
ਸਸੁਰਾਲ ਨਹੀਂ।
आजकल सब्जियां बड़ी महंगी हो गई हैं और नहीं जला सकते हम।
ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਜਲਾਉਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ ਉਹਦਾ ਕੀ ਅੰਮੀ ਜੀ? ਮੈਂ ਕਦੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹਾ?
नहीं, आप अगर थोड़ी सी अपनी क्या कहते हैं दहेज में कुछ चीजें ले आती तो आपकी और कीमत होगी, मगर इसके बाद सब्जियां भी जला रही हैं, प्याज 100-100 किलो रुपए हो गया है, तो हमारा तो घाटा ही हो रहा है बेटा, तुम अपने घर जाकर ही रहो।
ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਤੇ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਕਹਿ ਕੇ ਵਰਕਸ਼ਾਪ ਤੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਆਪਣਾ ਮੁੰਡਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਵਿਆਹ ਦਿੱਤਾ ਸੀ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਛ ਕਿਹਾ?
मैं अपनी औलाद के खिलाफ एक लफ्ज नहीं सुनूंगी, खुदा की कसम। अभी निकल जाओ यहां से, दफा हो जाओ।
ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਹੈ, ਮੈਂ ਜਾ ਕੇ ਵੇਖਿਆ ਤੇ ਟਾਇਰਾਂ ਦੀਆਂ ਟਿਊਬਾਂ ਠੀਕ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇਹ ਕਾਹਦਾ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਹੈ?
नजरें तो तुम्हारी भी ठीक थी, तो फिर सब्जी जली कैसे, मुझे ये बताओ।
ਬਸ ਅੰਮੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਮੁੰਡੇ ਦੇ ਖਿਆਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨੀ ਕੁ ਖੋ ਗਈ ਸਾਂ ਕਿ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਸਬਜ਼ੀ ਸੜ ਗਈ, ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚੱਲਿਆ, ਮਾਫ ਕਰ ਦਿਓ ਅੰਮੀ।
हाय,
<laughs>
वाह वाह वाह, it was amazing.
Amazing, amazing, amazing. <laughs>
जबरदस्त।
चले जी, हंसी मजाक बहुत हो गया, कुछ सीरियस क्वेश्चंस की तरफ आते हैं। रॉबिन, romolika के नाम से आप जाने जाते हैं, आपकी मज़ेदार वीडियोस होती हैं, आप क्रॉस ड्रेसिंग भी करते हैं, आपकी आइडेंटिटी एक सेक्सुअल माइनॉरिटी की भी है, तो ट्रोलिंग तो होती ही होगी क्योंकि उर्दू भी बोलते हैं, इन सारी चीज़ों के साथ खालिस उर्दू भी बोलते हैं, तो ट्रोलिंग का कैसे कोप करते हैं उस चीज़ के साथ?
जब मैं पैदा हुआ था तभी मैं इन्हें डिसेबिलिटीज कहूंगा नहीं, but I was born with some disabilities. रंग का, फिर सेक्सुअलिटी का कि वो I am feminine and girly. तो मेरे को तो उन लोगों ने, मेरे टीचर्स ने, मेरे स्टूडेंट जो साथ में पढ़ते थे, दोस्तों ने, उन्होंने ही इतना मेरे साथ किया है कि अभी ट्रोलर्स मेरा क्या, क्या बिगाड़ लिया मुझे समझ में नहीं आ रहा। क्योंकि मैं बचपन से इम्यून हो चुका हूँ to all these things in real life कि कोई अगर सोशल मीडिया पे दो लफ्ज लिख रहा है तो मैं उस पर बिल्कुल भी वक्त जाया नहीं करता।
hmm
एंड ये सफर में मैं आगे तब बढ़ा जब मैंने देखा कि उतने ही लोग मुझे अप्रिशिएट भी कर रहे हैं, उतने ही लोग मुझसे जुड़ते जा रहे हैं। तो मैं सोचा कि जो बुरी चीजें वो तो होंगी, जो मशहूर सेलिब्रिटीज हैं, जितने भी लोग हैं, उनके भी ट्रोल्स होते हैं, मगर उससे क्या फायदा जब वो उस मुकाम पे पहुंच गए हैं तो फिर नीचे जो भी वो लोग बोल रहे हैं उससे कोई फर्क पड़ता नहीं है।
हम्म
तो मैं उस मोहब्बत पे जो मुझे मिल रहा है, जो शोहरत मुझे मिल रही है, जो लोगों का प्यार मुझे मिल रहा है, मैं उस पर ध्यान देना ज्यादा प्रेफर करता हूँ, ना कि ट्रोलर्स पे। वो तो कहने वाले कहते रहेंगे। हालांकि कुछ ट्रोलर्स नहीं कहूंगा, कुछ लोगों के कमेंट्स आते हैं जिसमें वो मुझे बताते हैं कि आपका ये जो प्रोनाउंसिएशन अच्छी हो सकती है और बोलने का तरीका शायद इसमें आपको ये लफ्ज इस्तेमाल करना चाहिए था।
हम्म
उनको मैं ऑलवेज welcome, क्योंकि आपको ये नहीं होना चाहिए कि मेरे को ही सब कुछ आता है, सीखने की तो कोई उम्र नहीं है।
हम्म हम्म जी, ऑफ कोर्स।
एंड अगर मैं उर्दू स्पीकिंग हूँ भी नहीं, मैं कभी नहीं कहता कि मैं एक्सपर्ट हूँ, और अगर कोई उर्दू स्पीकिंग मेरे को बता रहा है तो ज्ञान तो ऑलवेज welcome.
हम्म
लेकिन this is interesting ना, this diversity जो है जो आप सेलिब्रेट करते हैं, ये बहुत ही अच्छा और इंटरेस्टिंग है। तमकीनात, आपसे पूछना चाहती हूँ, आप एक वोक अम्मी का किरदार निभाती हैं और you talk about taboo topics also, जो पाकिस्तान में बहुत टैबू है। डिवोर्स के बारे में आमतौर पर बात नहीं होती है, खुलकर बातें नहीं करते, बॉडी शेमिंग की बात अगर करें उस पर भी खुलकर बातें नहीं करते। तो आप जो है, is it a political thing कि आप, मैं इस बारे में भी बात करूंगी, और I am sure कि रॉबिन की तरह ट्रोलिंग होती है, तो how do you handle that also?
Trolling तो I think it's a part and parcel of what we do, and सिर्फ हमारी जो एग्जिस्टेंस ही है ना वो ही ट्रोल्स के लिए बहुत है। जैसे रॉबिन का he said कि बचपन से वो एक चल रहा है, तो मेरे साथ भी ऐसा ही था I think. और फिर इन सोसाइटीज लाइक पाकिस्तान आपका एक औरत होना ही जो एक ओपिनियन रखती है, जो अपने तरीके से जिंदगी गुजारती है, वो एक आपकी जो एग्जिस्टेंस है वो ही काफी है लोगों को ट्रिगर करने के लिए।
बिल्कुल।
तो उसके ऊपर से फिर आपकी डिवोर्स भी हुई हो, फिर आप एक सिंगल मदर भी हो, आपके टैटूज भी हो, और आप एक सेट वो उस पैटर्न में भी फिट नहीं होते कि हाँ जी this is what वो जो है ना एक कन्वेंशनली एक हसीन औरत ऐसी होनी चाहिए या एक घरेलू औरत ऐसी होनी चाहिए, तो वो सब कुछ है। और I think एक जर्नी होता है हमेशा से, आप
हम्म
You unlearn and then you relearn things. और फिर आप उसको, जहां तक ट्रोलिंग का ताल्लुक है तो ऑफ कोर्स I mean वो तो चलती ही रहती है। शुरू में ये था कि मैं बहुत I don't have a thick skin at all. I get deeply affected by things that people say to me. और हो सकता है कि शायद एक्सटीरियर में ऐसा ना लगता हो देखने में लोगों को, but I am a very sensitive person. तो शुरू में तो मैं बहुत अफेक्ट होती थी, मतलब मुझे रात को कुछ लोग इतनी वाइल्ड बातें करते हैं कि आप मतलब आप ये सोचते हो कि यार इतना हेट्रेड कहाँ से आ रहा है, मतलब ऐसी मैंने क्या बात कर दी है कि जिससे आपके अंदर इतना हेट्रेड पैदा हुआ है कि आप मुझे इतनी इस तरह की बातें।
बिल्कुल।
फिर गुस्सा भी आता है ऑफ कोर्स, एक आपको लोगों की जहालत पे गुस्सा आता है कि ये समझ क्यों नहीं पा रहे कि मैं क्या कह रही हूँ, फिर एक आपको उनकी ऑडेसिटी पे भी गुस्सा आता है कि how dare you. शुरू में बहुत इफेक्ट होता था, फिर आहिस्ता आहिस्ता मुझे एक दो मेरे फ्रेंड्स हैं, उन्होंने भी मुझे specifically my friend Shoaib he shared this article with me जिसमें प्रॉपर एक ट्रोलिंग के ऊपर एक हुआ हुआ था पूरी रिसर्च, और उसमें ये था कि देखें अगर एक बंदे के 660 फॉलोअर्स हैं, फर्ज करें 60 फॉलोअर्स हैं और आपके 6 लाख फॉलोअर्स हैं, तो आप जब उसकी किसी ट्वीट को रीट्वीट करके ऊपर उसका जवाब देते हैं या उसके किसी कमेंट के नीचे रिप्लाई करते हैं, तो what you are actually doing is that कि आप अपने 6 लाख फॉलोअर्स की अटेंशन उस बंदे के ऊपर डाइवर्ट कर रहे हैं जिसको 6 लोग भी फॉलो नहीं करते।
उधर डाइवर्ट कर रहे हैं। हाँ,
तो पहली बात तो यह है कि एंगेज नहीं करना।
सही बात है।
दूसरी बात यह है कि जहां कोई एक हद से आगे बढ़े तो डिलीट एंड ब्लॉक। मतलब ये पहले मैं थोड़ा घबराती थी, पर जब फॉलोअर्स थोड़े ज्यादा हुए तो मुझे इतनी परवाह नहीं थी कि अगर 500-600 बंदा ब्लॉक भी हो जाए तो मुझे कोई फिक्र नहीं है, वो वाला सीन। तो उसके बाद से तो डिलीट ब्लॉक डिलीट ब्लॉक। और दूसरा ये है कि आपने जब एक चीज बना के दे दी है दुनिया को कि ये अब आपके लिए आप देखें, तो फिर I think वो बार बार जाके चेक करना कितने कमेंट्स में किसने कमेंट किया, कोई क्या कह रहा है, that is not really healthy. I know I मैंने कोशिश की है, अभी भी कई बार मैं जाके जरूर देखती हूँ, लेकिन कुछ प्लेटफॉर्म्स पे जैसे मुझे पता है कि Facebook is can be really vile and cruel, तो मैं फेसबुक पे जाके कमेंट्स अक्सर नहीं पढ़ती, बस बना दिया तो बना दिया और छोड़ दिया बस। हाँ, लेकिन जैसे रॉबिन ने कहा कि कई दफा ऑल्दो मैं ये एक्सेप्ट करूंगी कि मैं जहां मेरी थिक स्किन नहीं है वहां मैं क्रिटिसिज्म भी बहुत अच्छे तरीके से नहीं लेती, अगर वो पॉजिटिव भी हो तो मेरे दिल को लग जाता है। लेकिन ये है कि हाँ, अगर कोई बंदा, अगर कोई कहे कि अगर ये बात ऐसे हो सकती थी या यहाँ पे आप थोड़ा यूं कर सकते थे या ये वीडियो थोड़ी ऐसे है, तो हाँ I do appreciate जो लोग कंस्ट्रक्टिव बात करें।
<laughs>
लेकिन जो डिस्ट्रक्टिव, आपको पता है कि एक बंदा आया ही बदतमीजी करने के लिए, तो उसका यही है कि आप डिलीट और ब्लॉक करें और बिल्कुल मतलब जस्ट do not
हाँ, दफा करें माने।
दफा करें उन्हें, बेदखल करें अपनी जिंदगी से।
<laughs>
इंटरैक्ट नहीं करना, हाँ, don't interact.
सही बात है, सही बात है।
लेकिन आकांक्षा, जब तमकिनत ये कह रही हैं कि ट्रोलर्स को डिलीट ब्लॉक करें, वहाँ कंटेंट क्रिएटर्स के लिए रेलेवेंट रहना भी बहुत ज़रूरी है। बड़ी डायनामिक सी एक सिचुएशन है, एक सिनेरियो है। मैं और तुम जब रील्स बनाते हैं तो हमें हर दिन कुछ नया वायरल सॉन्ग, नए गाने ढूंढने पड़ते हैं।
नए गाने।
तो रॉबिन, कितना चैलेंजिंग है खुद को रेलेवेंट रखना और इस तरह का कंटेंट बनाना कि जो आपके फॉलोअर्स हैं उनको आप इंगेज कर सकें?
मैं कहूँगा इसमें मेरा जो मैं काम करता हूँ ना वो भी हेल्प करता है, क्योंकि I am also a video producer at Skoopoo, which is a digital media agency. तो वहाँ पे हम अक्सर कंटेंट बनाते ही रहते हैं, तो मेरा life on and off content बनाना ही है। And it's not a challenge, क्योंकि मैं अपने सोशल मीडिया को ऐसे ट्रीट करता हूँ कि ये मेरे अंदर के जज्बातों को जाहिर करने का एक जरिया है कि यहाँ पे मैं अपनी एग्जिस्टेंस जी रहा हूँ, जो मैं हूँ। लाइक आपने बोला कि I dress up as women also, I like it, क्योंकि बचपन से मैंने टीवी शोज देखे हैं, बचपन से आईने के सामने तो किया ही है, अब बस ये है कि उसे रिकॉर्ड करके मैं सोशल मीडिया पे डाल रहा हूँ। तो मैं उस प्रेशर को अपने तक आने नहीं देता। मेरा होता है कि मैं बना रहा हूँ एंड तुम पसंद करो, मैं इस प्रेशर को नहीं आने देता कि भाई ये चीज ट्रेंड हो रही है अभी करना है इसको, नहीं। जब भी मैं बनाऊं, जब भी डालूं तो वो बहुत अच्छा हो, बस ये है, ये मेरा मतलब अप्रोच होता है इस चीजों को लेके।
और तमकिनत, अगर इसके बारे में बात करें, आपने बहुत इंटरेस्टिंग बात है कि about how you deal with it, which is आप ज़्यादा ध्यान नहीं देती हैं, पहले आपको अफेक्ट करता था, लेकिन प्रिवेसी भी एक इशू रहता है ना, क्योंकि हम कंटेंट क्रिएटर्स को देखते हैं, I know everything about perhaps about your life, आप कब जग रही हैं, कौन सी क्रीम लगा रही हैं, बेडरूम में आपके कौन से कलर की दीवार है, मुझे सब पता चल जाता है जब मैं देखती हूँ। So you know it is a very scrutinize करते हैं लोग बहुत, you know you are inviting लोगों को to be part of your life, but I am sure there are days जो कि एक जैसे नहीं होते, there are days where mental health challenges emerge, so I want to talk about that. आप उसको कैसे डील करती है? Do you on your low days what do you do? आप क्या करती हैं?
ये एक I think for a lot of people who are creative by nature, I think Robin भी इससे शायद एग्री करेंगे कि हम जैसे जो लोग होते हैं जो कि जिनका एक I think मैं अभी ये सोच भी रही थी इस बारे में कि one of the reasons that we create content is to find people who can relate to it so that we start to feel a little less lonely in our own selves. क्योंकि मुझे ये लगता है कि जितने आप क्रिएटिव होते हो कहीं ना कहीं एक लोनलीनेस का एलिमेंट रहता है आपके साथ, एक थोड़ी सी डिटैचमेंट रहती है। मेरे साथ तो रहता है। There are times, there are days, and I have talked about it also about dealing with depression and anxiety और ये सब कुछ। तो हाँ, I think वही वाली बात है कि एक प्रेशर जो आपको फील होता है ना कि नहीं यार कंसिस्टेंटली कंटेंट बनाना है ताकि एल्गोरिदम वो जो है वो फीड होता रहे और आप रेलेवेंट रहें, तो वो it can also sometimes trigger your mental health issues, क्योंकि एक रेस सी लगी हुई है ना।
बढ़ता रहे, अच्छा रहे, हाँ।
अब जब मैं देखती हूँ कि कुछ लोग जिन्होंने मेरे से बहुत बाद में स्टार्ट किया और जिनके कंटेंट को मैं शेयर करती थी कि लोगों को कहती थी कि यार इनको देखो अब उनके मेरे से ज्यादा फॉलोअर्स हो गए हैं, तो एक वो स्ट्रेस भी होता है कि यार what am I not doing right, या क्या है और क्या नहीं। तो I think on days जब आप बहुत इस तरह का फील नहीं कर रहे अप एंड अबाउट कि अब बनाऊं, और आज कुछ कुछ दिन ऐसे होते हैं जब आप एक दिन में दो दो तीन तीन वीडियोस बना लेते हैं, फिर कुछ महीने आते हैं जिनमें आपका नहीं दिल करता और आप फोर्सफुली कर रहे होते हो। I think you need to be kind towards your own self. अपने आप को थोड़ा मतलब थोड़ा हल्का हाथ रखें अपने ऊपर। जैसे करना बहुत मुश्किल है, तो शायद किसी ने मुझे एक बार ये बात कही थी या मैंने कहीं पढ़ी थी कि अगर आपका कोई बहुत नजदीकी दोस्त हो, कोई बहुत ही अजीज दोस्त हो, और वो आपके पास आए और वो आपको कहे कि आप वो सिचुएशन में हो जिस सिचुएशन में आप हैं, और वो सारी बातें जो आपको फील हो रही हो वो आपको कहे, तो आप उसको किस तरह डील करेंगे, आप उसको क्या कहेंगे? तो वही आपने अपने आप को कहना है। अपने आप को जब हम कहते हैं ना कि क्या बकवास है, उठ जा, तुझसे हो नहीं रहा, you are a loser, क्या ये और वो नहीं करना आप।
<laughs>
तो अपने साथ जो लैंग्वेज है या अपने साथ, हाँ, अपने साथ भी वही जबान इस्तेमाल करें जो आप अपने दोस्तों के साथ या अपने बच्चों के साथ इस्तेमाल करते हैं जब वो ऐसी सिचुएशन में से गुजर रहे होते हैं।
अपनी सेल्फ प्रेजर्वेशन रखनी है, अपनी सेल्फ प्रेजर्वेशन रखनी।
तो I think ये करना मुश्किल है, लेकिन करना हमें चाहिए। और अगर आपको कहीं लग रहा हो कि नहीं यार आज नहीं मेरा मूड बनाने का कोई चीज, तो it's okay, ठीक है, कोई कयामत नहीं आ जाएगी।
हाँ।
अगर किसी के आपसे 50,000 फॉलोअर्स ज्यादा भी हैं तो ठीक है, कोई मसला नहीं है। अगर किसी को आपसे ज्यादा पेड कंटेंट मिल रहा है तो भी it's all right. I mean जिंदगी में बहुत सारी चीजें हैं जो कि एक बैलेंस चलता है। हो सकता है कि बहुत सारी चीजों में वो कहीं लैक करते हो, आपके पास कुछ चीजें लाजमी होंगी जो उनसे ज्यादा है, और अगर नहीं भी हैं तो it's okay, आज नहीं है तो कल आ जाएंगी। I think we all just need to relax a bit, जो कि शायद इस सोशल मीडिया की एज में थोड़ा डिफिकल्ट है।
बिल्कुल मुश्किल है और बहुत ऑनेस्ट बात कह रही हैं तमकेनत यहाँ पे। बहुत सारे लोग इस बारे में बात भी नहीं करते हैं सच में, मतलब उनको लगता है ये दुनिया जो है बड़ी अच्छी है, रंगीन है, लेकिन इसके अपने इश्यूज हैं क्योंकि लाइफ is like that. और उसमें हमको I think ज़रूरी है कि we also factor in ये सारी चीज़ें। लास्ट में मुझे लगता है हम we are coming to an end. Robin और तमकिनत, क्यों ना आप अपने तरीके से एक लाइन में जो कंटेंट क्रिएटर्स बनना चाहते हैं, इस दुनिया में आना चाहते हैं, उनके लिए अगर आप कुछ बताना चाहें, एक सीख देनी चाहें अपने अंदाजों में, लेकिन हाँ, तो वो बहुत अच्छा रहेगा। तमकिनत, आपसे अगर शुरू करें पंजाबी में कुछ।
मेरा ख्याल है कि ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਵਾਕਈ ਦਿਲ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕੰਟੈਂਟ ਕ੍ਰੀਏਟਰ ਬਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, I always say this ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਬਣਨਾ। ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਪਿੱਛੇ ਸੋਚ ਹੈ ਵੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਬਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਪੈਸਾ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਈ ਇੰਜ ਦੇ ਕੋਈ ਮੋਟੀਵੇਸ਼ਨ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਉਹ ਵੀ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਵੱਲ ਹੈ, ਪਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਸੋਚਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਵਾਕਈ ਇਸ ਕੰਮ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਨਹੀਂ। ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕੰਟੈਂਟ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ। ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਕੰਟੈਂਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਜਦ ਤੁਸੀਂ ਵਾਪਸ ਉਹਨੂੰ ਵੇਖਦੇ ਹੋ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਸੈਂਸ ਆਫ ਅਚੀਵਮੈਂਟ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਜੋ ਕੁਝ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹ ਰਿਹਾ ਵਾਂ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਉਹ ਮੈਂ ਕਹਿ ਪਾ ਰਿਹਾ ਵਾਂ ਤੇ ਲੋਕੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਇੰਟਰੈਕਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹਦੀ, ਜਾਂ ਮੈਂ ਕੋਈ ਚੇਂਜ ਵਾਕਈ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਿਹਾ ਵਾਂ, ਤੇ ਫਿਰ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਬਣਾਓ। ਪਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਿਰਫ ਇਹ ਸੋਚ ਕੇ ਬਣਾਓਗੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੋਣਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਪੈਸੇ ਬਣਾਣੇ ਨੇ, ਉਹ ਵੀ ਗਲਤ ਨਹੀਂ, ਹਰ ਬੰਦੇ ਦੀ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਸੋਚ ਹੈ, ਪਰ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਿ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਥੋੜੇ ਟਾਈਮ ਤੇ ਬਾਅਦ ਥੱਕ ਜਾਓਗੇ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਤੇ ਸ਼ੋਹਰਤ ਪਾਣਾ ਇੰਨਾ ਆਸਾਨ ਹੈ, ਨਾ ਤੇ ਪੈਸੇ ਕੋਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੇ। ਤੇ ਪੈਸੇ ਤੇ ਸ਼ੋਹਰਤ ਦੇ ਇਲਾਵਾ ਕੋਈ ਇੱਕ ਮੋਟੀਵੇਸ਼ਨ ਹੋਰ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਜਿਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕੰਟੈਂਟ ਬਣਾਓ। ਇਹ ਮੇਰਾ ਮਸ਼ਵਰਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਮੋਟੀਵੇਸ਼ਨ ਤਲਾਸ਼ ਕਰੋ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਤੇ stay true to that always.
वाह वाह वाह, वेरी रेलेवेंट। और मेरे को सब समझ में आया पंजाबी में।
<laughs> चलो अब खालिस उर्दू सुन लेते हैं।
<laughs>
<laughs>
क्योंकि वो कॉन्वर्सेशनल पंजाबी वही वाली बात है कि बोलते नहीं है, तो कॉन्वर्सेशनल मेरी इतनी गाढ़ी पंजाबी नहीं है, तो मुझे उसमें काफी मदद चाहिए होती है अंग्रेजी और उर्दू की, तो वो समझ में आ जाता है।
हाँ हाँ, चलो।
चलो अब उर्दू सुनते हैं, खालिस उर्दू।
<laughs> मेरा मशवरा यह है कि अगर आपको इस काम से मोहब्बत है, आपको दिल से चाह है, तो इसमें आए। और ऐसे दिन होंगे जब आप खुद बनाना नहीं चाहेंगे, आपको अंदर से इंस्पिरेशन नहीं होगी। बस तब याद रखना कि ये दुनिया, ये जो इसमें दुनिया है वो एक स्टेज है, आप एक परफॉर्मर हैं, आप जाएं, अपना काम वहां डालें और वापस आ जाएं। बस आपको अपना आर्ट परफॉर्म करना है, जो भी वहां पे चीजें हो रही हैं उनको दिल पे नहीं लेना है, अपनी रूह से मुख्तलिफ रखें इन ख्यालों को, बस।
जबरदस्त जबरदस्त। It was such a honest conversation. I really enjoyed it. Thank you Tamkenat, thank you Robin. बहुत मजा आया आज।
बहुत अच्छी अच्छी बातें की आप लोगों ने और बहुत मज़ा आया आप लोगों से बात करके। और इस प्रोग्राम के एंड पे हम यही कहेंगे कि कंटेंट हो या कंटेंट क्रिएटर्स हो, साथ में बैठते हैं तो हिंदुस्तान से पाकिस्तान के ड्रामास भी देखते हैं और पाकिस्तान में बैठते हुए आप पंजाबी बोल सकते हैं ताकि इंडिया में समझी जा सके।
बिल्कुल।
So content doesn't have any boundaries. आपका बहुत शुक्रिया कि आप हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं। अगली बार क्या देखना चाहेंगे हमें ज़रूर बताएं। तब तक के लिए आओ बात करें। जान छूटी, जान छूटी।
<laughs> हमारी भी वही हालत है जो आपकी है। <laughs>
कल का बता रहे हैं हम जाके।